आज से पूरे नौ दिन बाद जम्मू में चक्का जाम।
पिछला अगर इतिहास आप देखोगे तो कश्मीर में एक बहुत बड़ा फ्लड आया, कश्मीर की ट्रांसपोर्ट वहाँ उन्होंने सफ़र किया। बुरहान वानी तीन महीने वहाँ चक्का जाम रहा, बंद रहा पूरा सिस्टम, तब भी ट्रांसपोर्टरों ने बंद किया। एम्स के मसले थे, तब भी हमने ज़ोर शोर से यूनिवर्सिटी, आईटीटी जितने भी मसले थे, ट्रांसपोर्टरों ने हमेशा बढ़ चढ़ के लोगों के साथ सा, उनका साथ दिया। मगर जब कहीं मैं एक बात ज़रूर और भी आपके चैनल द्वारा आम जनता तक भी पहुंचाऊंगा कि हर टाइम हम हमसे साथ मांगा जाता है, लेकिन जब ट्रांसपोर्टरों भी को भी कहीं परेशानी होती है तो आम लोगों को भी हमारे साथ सामने आके चलना चाहिए, चाहे वो बार है, चाहे वो चैम्बर है, चाहे वो युवा राजपूत।
हमारे साथ all Jammu Kashmir transport association के चिप साहब मौजूद हैं। इनसे ही जानते हैं क्या रीजंस हैं जिसके पीछे इन्होंने ये चक्का जाम की कॉल दी गई। सर, आपका पहले स्वागत है Straight Line में, और मुझे बताइए किस चीज़, क्या ऐसी प्रॉब्लम्स, क्या दिक्कतें आ रही हैं जिसकी वजह से आपको चक्का जाम की कॉल देनी पड़ी?
धन्यवाद आपके चैनल का। देखिए, चक्का जाम की जब कहीं पहले भी आपने देखा, जब बात आती है तो ट्रांसपोर्ट हमेशा इतनी जल्दबाजी में चक्का जाम पे नहीं जाता, मगर जब कहीं हमारे पेट पे कहीं डाका पड़ता है तो तब जाके, जैसा मैं दूसरे लफ्ज़ों में कहूँगा कि पानी सर से ऊपर चला जाता है, तभी हम रोड पे निकलते हैं, क्योंकि हमारी ट्रांसपोर्ट के साथ बहुत सारी लोग जुड़े हैं, क्योंकि पाँच लाख के करीब हमारी गाड़ी जो पैसेंजर और गुड्स कैरियर है, जो ट्रांसपोर्ट हमारी वेलफेयर एसोसिएशन के नीचे। मगर सबसे ज़्यादा अगर आज हमारा नुकसान हो रहा है वो मेटाडोर्स को हो रहा है। ब्लैक जो ऑटो, आप देखिए जम्मू सिटी और कश्मीर सिटी में हज़ारों की तादाद में गाड़ियां हैं, नौ हज़ार mini buses Jammu city cum rural, आप पूरे डिस्ट्रिक्टों की मैं बात नहीं करूंगा, जम्मू सिटी कम रूरल में नौ हज़ार के करीब मेटाडोर्स चलती है। मुझे लगता है तीन, ढाई, तीन हज़ार, चार हज़ार के जो ब्लैक ऑटो है वो चलता है। तो हमने स्वागत किया था जब ये यूटी बनी और हमारी वो तीन सौ सत्तर जब तोड़ी गई तो लोगों लोगों को बड़े बड़े ख्वाब दिखाए गए थे कि यूटी बनने के बाद आपको बहुत सारी फ़ायदे मिलेंगे, बहुत सारे आपको कई सारी ऐसी चीज़ें हैं।
जी।
आप मुझे बताइए, यूटी में तो टोल प्लाजा भी नहीं है। आप जाइए चंडीगढ़ में आप देखिए, तो क्या यूटी हमसे लेने के लिए बनी है? जब देने की बारी आती है सरकार की तो उनकी वो मंशा नहीं है कि यूटी में और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जैसे मैंने कहा टोल प्लाजा नहीं है, आज देखिए पूरा पिछले एक महीने से पूरी अवाम जम्मू के डोगरा हर जैसे मैंने कहा युवा राजपूत सभा सामने आई टोल प्लाजा के लिए, चैम्बर आया, बार आई, ट्रांसपोर्टर भी पीछे नहीं था। मगर हमारा, जैसे हमने पहले भी कहा है, तौर तरीका रहता हमारा स्ट्राइक का। जैसे हमने आज भी आप देखिए, कल जो हमने प्रेस वार्ता करी है, 10 दिन का सरकार को टाइम, क्योंकि हम जल्दबाजी में कोई भी कदम नहीं उठाते, क्योंकि हमारी दुकान नहीं है, हमने शटर उठाया और डाउन कर दिया। ये ट्रांसपोर्ट है, दूर दराज इलाके में हमारी बसें रहती हैं, मेटाडोर्स कहीं दूर दराज जाती है। और उस टाइम आपने देखा तीन तरह की हमारी यात्राएं चल रही थी। मचेल माता की यात्रा चल रही थी, महामाई हमारी वैष्णो देवी, लोग हज़ारों की तादाद में यात्रु आते हैं, अमरनाथ यात्रा थी, बूढ़ा अमरनाथ की यात्रा थी, तो उसमें थोड़ा सा हमें वो सोचना पड़ा था, तो उसके लिए उसके बाद हमने वो चक्का भी जाम किया। ऐसा नहीं है कि हम अवाम के साथ नहीं हैं, मगर बड़े अफसोस की बात है, यूटी में जब आप कोई चीज़ लाते हो तो उसी तर्ज पे ये ई रिक्शा आया। आप यूटी खाली स्मार्ट मीटरों के लिए बनाओगे, लोगों से पैसा घरों से कैसे निकालना है वो करोगे, लेकिन कम से कम जो भी चीज़ आप करो, अगर लोगों की भलाई के लिए आप करते हो तो कम से कम सबको ध्यान में रखना है कि कहीं मैं ई रिक्शा ला रहा हूँ तो जो हज़ारों की तादाद में ब्लैक ऑटो जम्मू और कश्मीर सिटी में है, कभी आपने उनके बारे में सोचना था, क्योंकि ये लोग अपना जो पेट पाल रहे हैं, अपना काम करके। मुझे आ, मैंने कई बार इंटरव्यू में भी कहा है, हमारी जितनी ट्रांसपोर्ट है, वेलफेयर एसोसिएशन में हमारे ड्राइवर, कंडक्टर, गाड़ी मालिक जो हैं, तो वो पढ़े लिखे हैं, ग्रेजुएशन करके वो गाड़ी चला रहे हैं, वो सरकार से नौकरी थोड़ी मांग रहे हैं। लेकिन जब भी आपने कोई ऐसा कोई कदम उठाना है, कम से कम हर पहलू को आपने ध्यान में रख के वो कदम उठाना है। तो जब ये ई रिक्शा आया था, मैं आपको थोड़ा सा इसमें क्लियर करूंगा, क्योंकि जब ई रिक्शा की बात आती है तो लोग सोचते हैं पता नहीं ई रिक्शा के पीछे क्यों ये लगे हैं। जब ये ई रिक्शा आया तो हमें आ, मीटिंग में, क्योंकि ट्रांसपोर्ट वेलफेयर एसोसिएशन की अध्यक्षता अगर हम कर रहे हैं तो जो भी अगर ट्रांसपोर्ट के रिलेटेड काम होते हैं तो पहले हमें सुना जाता है। तो उसी तर्ज पे मैं आपको आपके चैनल द्वारा जब बताना चाहूँगा आम जनता को भी, और ख़ासकर वो लोग जो जिन्होंने ई रिक्शा खरीदा हुआ है। जब कमेटी बनी, कमेटी में हमारे दो लोग हमारे ब्लैक, एक ब्लैक ऑटो का प्रधान शांति स्वरूप गुप्ता जी, मेरा नाम उसमें था, और दोनों जो प्रधान ई रिक्शा के बने हुए, आज वो लोग लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। आपने देखा कई बार प्रोटेस्ट करते हैं जी, हम हमारा जहाँ दिल करेगा हम वहाँ चलेंगे। लेकिन ये वो लोग उसी मीटिंग में थे, चेयरमैन हमारी डीसी मैम थी, एआरटीओ उसमें शामिल थे, आरटीओ उसमें शामिल, एसएसपी ट्रैफिक साहिबान उसमें थे। लेकिन एक कमेटी बनी, कमेटी बन के रूट जो है आइडेंटिफाई करेगी ये। तकरीबन इस टाइम जो रूट हैं 75 रूट हैं। क्या मैं अगर ये कहूँगा कि क्या अगर वो रूट बने हैं तो उन रूटों पे नहीं चलना चाहिए?
मतलब छः छः जोन है उसके अंदर पचहत्तर।
अभी जब ये, अभी आपने देखा, अभी जब ये पॉलिसी बनी, पॉलिसी के बाद फिर इनके जोन बने। जोन में क्या होता है कि एक जोन मान लीजिए कहीं तालाब तिल्लो साइड कहीं एक जोन किसी को दे दिया, और इसी तरह बाकी स्टेटों में भी होता है। उसमें एक ई रिक्शा को जब वो डीलर भेजता है तो उसमें बताता है जनाब ये 20 रूट हैं जोन टू में, आपने जोन टू में जाना है, ये 20 रूट है, वन में जाना है, इसमें ये रूट है, तो उसी तर्ज पे वो ई रिक्शा बिकता है। लेकिन जहाँ उल्टा हुआ, जहाँ धांधली हुई, पता नहीं वो लोग जो डीलर हैं उन्होंने अपना नफ़ा कमाने के लिए लोगों के रोजगार को जो लात मारी है, तो उसी का ये खमियाना था। कल हमने एक बड़ी वार्ता करके भी मैसेज सरकार तक पहुंचाया।
मुझे एक चीज़ बताइए, जो ये ई रिक्शा है ये ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अंडर नहीं आता?
देखिए, हमने कब कहा, अमन जी, जब ये ई रिक्शा लॉन्च हुआ था तो वो तजिंदर सिंह अमन जी, वो उस टाइम उनकी वो क्योंकि वही देख रेख करते थे। उसके बाद अभी एक टीम और आ गई, अभी मुझे लगता है और पता नहीं कितने सारे लोग आने हैं। लेकिन ये है कि ई रिक्शा, चाहे वो ब्लैक ऑटो है चाहे वो ई रिक्शा है, हमने कब कहा कि वो हमारे अंडर नहीं आते। हम उन लोगों के साथ हैं। मेरे भी कई अपने रिलेटिव लोगों ने लिया है, मगर आ, क्या लगता है कि वो इलीगल चलाने के लिए लिया उन्होंने। अब कई आ, सारे ऐसे भी मेरे ई रिक्शा चालक जो भाई हैं, उनको ये भी नहीं पता कि मेरा ये ई रिक्शा जो है, अगर मैं कहीं विदाउट रूट ले जाऊंगा, जैसा मेरी मेटाडोर्स अगर कहीं दुमाना जाती है तो वो नगरोटा जाएगी, एक्सीडेंट होगा तो मुझे एक रुपया फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी गाड़ी की, और जो उसमें ट्रेजरी होगी उसका मुझे खुद भुगतान करना पड़ेगा, ये कोर्ट के ऑर्डर्स हैं। तो ई रिक्शा में भी धांधली चल रही थी कि ये लोग अपनी मनमर्जी से, देखिए अगर सेवेंटी फाइव रूट दिए हैं, अगर वहाँ नहीं चल के कहीं दूसरी जगह ये जाते हैं तो ये जो वायलेशन है और जो उसका मालिक है उसको कहीं कोई ट्रेजरी हो जाती है, कोई किसी का फ्रैक्चर हो जाता है तो उसको जेब से पे करना पड़ेगा, क्योंकि पचहत्तर रूट आपको दिए हैं, अगर उसके अलावा कहीं आप जा रहे हो तो आप क्राइम कर रहे हो।
वायलेशन
तो ये जो हमारी मांगे हमने ये रखी थी, और आप देखिए फर्स्ट जुलाई और आज आप डेट देखिए, और कल का सरकार को जैसा मैं आज देख रहा हूँ, अभी पूरी टीमें शहर में घूम रही हैं, क्या ई रिक्शा को पकड़, आपने देखा होगा अभी कहीं ना कहीं।
ई रिक्शा
और दूसरी सबसे बड़ा जो स्कैम है, इसका लाइसेंस चाहिए था, पीछे रूट लिखना चाहिए कि जोन वन में ये इन रूटों पे चलेगा और इनकी नंबर प्लेट येलो है या नीले कलर की है, ब्लू कलर की है, उसी तरह के ये शेप प्लेटें इनकी बननी है। अभी तक तो वो अभी हुआ कुछ नहीं, मगर मुझे लगता है कि जैसा हमने ये कल का जो मैसेज सरकार तक पहुंचाने के लिए जो प्रेस वार्ता करी, हम कभी भी नहीं चाहते, इतना कुछ होने के बावजूद भी हम स्ट्राइक पे नहीं जाते, मगर जब Dogri में बोलते पेट पेई ना रोटियां ते सब्भै गल्लां खोटियां, तो जब हमें लगेगा कि हमारे पेट पे कहीं लात बज रही है तो फिर वो बंदा हर तरीके से आंदोलन भी करेगा, अपना हक के लिए चाहे किसी का भी दरवाज़ा खटखटाना पड़ेगा तो वो हम खड़काएंगे।
विजय जी, और भी कुछ डिमांड्स थी आपकी ना कल प्रेस वार्ता में जो आपने बताई थी, वो क्या क्या थी वो?
बिल्कुल, मैं देखिए, एक तो हमारा आ, उसमें आ, ये हमारी जो पांच मांगे हैं, एक तो उसमें है कि मिसाल तौर पे मैं जैसे कोई तीन या चार साल की गाड़ी या दो साल की गाड़ी वो कहीं एक्सीडेंट हो जाती है या किसी कारण आ, कोई गाड़ी तीन साल नहीं चला पाया, तो उन्होंने एक ऑर्डर निकाला था कि बैकलॉग इतनी देर से इतनी देर तक आपने करना है, वो इन्होंने क्लोज कर दिया। जिन लोगों ने, क्योंकि कोरोना के दौरान सबसे ज़्यादा नुकसान को ट्रांसपोर्टरों का हुआ, तो वो जो गाड़ियां रह गई हैं, हमने कहा सरकार को अब वन टाइम कोई पॉलिसी लाइए, क्योंकि उन लोगों ने आपको टैक्स पे करना है, गाड़ी तो कंडम नहीं ना होगी। अगर तीन साल से अगर मान लीजिए मेरे बाकी डॉक्यूमेंट्स हैं, कहीं मेरा परमिट रिन्यू नहीं हुआ तो उसको बैकलॉग करना है। ये जेन्युइन हमारी डिमांड्स है। और उसके बाद एक डिमांड्स हमारी है कि इसी तर्ज पे जैसा पाँच साल का परमिट ड्यू ड्यू हो जाता है, एक एस आर ओ नंबर है sixty five one nine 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 का ये ऑर्डर है, उसी तहत ये पाँच साल का जो परमिट कहीं ड्यू हो जाता है। देखिए आप दिनों के हिसाब से फीस लेते हो, पचास रुपये पर डे परमिट की और तीस रुपये फिटनेस फीस, ये सब देंगे। तो मुझे लगता है कि जब कोई पाँच साल के बाद जाएगा तो तीन चार लाख रुपया लेके जाएगा तो टैक्स भर के फिर गाड़ी चला सकता है वो। तो ये भी हमारी एक मांग थी। एक रिप्लेसमेंट का मसला था कि जैसा लोगों ने अपना बिजनेस जो है, जैसा एक अभी बीस साल की एज में वो गाड़ियाँ ख़त्म हो रही हैं तो उसने ऊपर वाला कोई मॉडल लेना है तो वो परमिट उस गाड़ी का उसको लगता था, वो भी इन्होंने बंद कर दिया। वो भी रिप्लेसमेंट जितनी गाड़ी की एज है वो होनी चाहिए, क्योंकि वो कानून के दायरे में है। एक नए नए ऑर्डर ये वहाँ जहाँ ला रहे हैं, क्योंकि ये हमारी स्टेट जो बन चुकी है ये एक शो कास्ट जैसे दिखा के पूरी कंट्रियों को आप आपने देखा Jammu Kashmir में आ, जब ये तीन सौ सत्तर हटी, आज तक ये पूरी स्टेटों को वही दिखा रहे हैं जम्मू। अब जम्मू में क्या हो रहा है वो जम्मू को लोगों को उनको पता है। जैसा मैं कह रहा हूँ कि हमारे साथ ट्रांसपोर्टरों के साथ इतनी जातियाँ हो रही हैं। अभी आप देखिए एक नई इन्होंने, आपने देखा हो गाड़ियाँ चल रही हैं, खंड मिट्ठे लोग डोगरे, डोगरे रहेंगे तो खंड मिट्ठे होंगे।
स्मार्ट बस
आपने बसें जो स्मार्ट बसें लाई हैं, आप मुझे बताइए क्या गवर्नमेंट की बसें हैं वो? वो बसें जो हैं वो रतन टाटा जी की हैं, और रतन टाटा जी वो पीछे बैठा हुआ, सो क्या यही ड्यूटी है कि आपने हजारों लोगों का पेट जहाँ काटना है? जो लोग यहाँ अपना, जैसा मैंने कहा कि पढ़ लिख के ग्रेजुएशन करके अगर कोई गाड़ी चला रहा है तो शुक्र है कि वो आपके पीछे नहीं पड़ा नौकरियां, क्योंकि नौकरियां तो आपके पास है ही नहीं। तो हजारों की तादाद में मेरे पास जो ड्राइवर कंडक्टर पढ़ लिख के अगर जॉब अपना पेट पाल रहे हैं तो आप उनके पेट पे लात मारोगे? कौन सी ड्यूटी है ये जनाब, बताइए मुझे। तो ये सभी हमारी आ, कुल मिला के ये पांच मांगे हैं। और मैं देख रहा हूँ आज ई रिक्शा की बाहर बहुत सारी आ, मैंने देखा कार्रवाई भी हो रही है। और क्या आप यही चाहते हैं कि जब हम बाहर निकलेंगे, जब हम चक्का जाम करेंगे, तब जाके आप कार्रवाई करोगे? तो ये कार्रवाई है मेरे उन ई रिक्शा भाई जो हमारे हैं, वो हमारे ये नहीं है कि वो हमारे दुश्मन हैं, तौर तरीका है, रूट आपके बने हैं, उसी तरह मेटाडोरों को भी रूट्स बने हैं। क्या मेरा एक अगर मेरा रूट्स नगरोटा का है तो मैं बड़ी ब्राह्मणा थोड़ी ना जा सकता हूँ। तब मुझे दस हजार रुपया एमवीडी भी चलान करती है, ट्रैफिक डिपार्टमेंट भी। आज कहाँ है वो डिपार्टमेंट? सोया हुआ है। ये कैमरे आपके चौराहे में काम कर रहे हैं। अगर लगता है आपको कि सतवारी में यहाँ ई रिक्शा का आना जाना ही नहीं है, केसी चौक में भी नहीं है, एज पर ये जो सेवेंटी फाइव रूट हैं तो वहाँ ई रिक्शा क्या कर, कहाँ आपके वो कैमरे? तो ये हमने सभी ने मिलकर डिसीजन लिया है। सभी कल हमारे, क्योंकि जब भी कोई हम डिसीजन लेते हैं पहले हमारी तीन चार राउंड मीटिंग होती है, तो फिर जाके हम नतीजे पे आते हैं। तो चक्का जाम जो है, हमने कॉल जो हमने दी है, अब सरकार ने सोचना है, गेंद उनके पाले में है कि हमें रोडों पे लाना है, जहाँ जो जो हमारी जेन्युइन डिमांड्स है, छोटी छोटी डिमांड्स है, कोई ऐसी नहीं है कि नहीं मानने वाली हैं। मगर इन नौ दिनों में, क्योंकि एक दिन बीत चुका है, इन नौ दिनों में मुझे लगता है हम चुप भी नहीं बैठेंगे। हम अपना जो आ, मांग जो है वो ज़ोर शोर से उठाएंगे। मंडे को मुझ- अ, क्योंकि हमने एक डिसीजन लिया हुआ है, बड़ा प्रोटेस्ट हम अखनूर सेक्टर में करेंगे, वहाँ से स्टार्ट।
कब कब होगा आपका ये?
मंडे को हमने वहाँ से स्टार्ट होना है, क्योंकि वहाँ भी आप देखिए,
मतलब नौ दिन का आपका चक्का, नौ दिन के बाद आपका चक्का जाम होगा, लेकिन उससे पहले ही प्रोटेस्ट वगैरह होना शुरू हो जाएंगे।
बिल्कुल होंगे, क्योंकि अगर कार्रवाई जो सरकार ने करनी है वो हमें दिखनी चाहिए। सरकार के, सरकार को चाहिए, क्योंकि कल तो संडे है, मंडे के बाद हमें एक एक जो हमारी मांग है उसका निपटारा करें, ताकि हम वहां तक पहुंचे ही ना।
हम्म।
और हम ये भी नहीं चाहते ट्रांसपोर्टर, क्योंकि जैसा मैंने कई बार कहा, हम सुलझे हुए लोग हैं, हम स्ट्राइक तभी स्ट्राइक पे जाते हैं जब हमें लगता है कि अब जेन्युइन, क्योंकि आप देखिए तिरसठ दिन बम बम बोले था, ट्रांसपोर्टरों ने बंद रखा था और घास तक पैदा, इतनी इतनी बड़ी घास हो गई थी गाड़ियों के नीचे, तब भी हमने बंद किया। अगर पिछला अगर इतिहास आप देखोगे तो कश्मीर में एक बहुत बड़ा फ्लड आया, कश्मीर की ट्रांसपोर्ट वहां उन्होंने सफ़र किया, बुरहान वानी तीन महीने वहां चक्का जाम रहा, बंद रहा पूरा सिस्टम, तब भी ट्रांसपोर्टरों ने बंद किया। एम्स के मसले थे, तब भी हमने जोर शोर से यूनिवर्सिटी, आईटीटी जितने भी मसले थे, ट्रांसपोर्टरों ने हमेशा बढ़ चढ़ के लोगों के साथ सा, उनका साथ दिया। मगर जब कहीं मैं एक बात ज़रूर और भी आपके चैनल द्वारा आम जनता तक भी पहुंचाऊंगा कि हर टाइम हम हमसे साथ मांगा जाता है, लेकिन जब ट्रांसपोर्टरों भी को भी कहीं परेशानी होती है तो आम लोगों को भी हमारे साथ सामने आके चलना चाहिए, चाहे वो बार है, चाहे वो चैम्बर है, चाहे वो युवा राजपूत सभा है।
ठीक है, तो ये थे all Jammu Kashmir transport association के प्रेसिडेंट। इनका कहना है कि अगर इनकी डिमांड्स नौ दिनों तक नहीं मानी गई तो चक्का जाम नौ दिन बाद आपको देखने को मिलेगा और उग्र से उग्र प्रदर्शन सोमवार से ही आपको देखने को मिल जाएगा।